दोस्तों सागत आप सभी क्या रिटेक पे इस वीडियों बात करेंगे बेस्ट मॉनिटर अंडर 40,000 के बारे में अगर आपका बज़र 40,000 रुपए है और वहाँ पे आप खोज रहे हो बैतरीन मॉनिटर और आपको समझ नहीं आ रहा कि कौन सा मॉनिटर लिया जाए किस कंपनी का मॉनिटर लिया जाए या फिर आपके काम के हिसाब से कौन सा मॉनिटर परफेक्ट रहेगा ये वीडियो आपके लिए है इस वीडियो को अंत बिना स्किप किये देखे आपको अंत में पता लग जाएगा कि कौन-कौन से monitors आपके लिए हैं आपके काम के हिसाब से कौन-कौन से features monitors में देखने चाहिए और 40,000 के इस budget में वो कौन सा monitor है जो आपके लिए overall best monitor थावित हो सकता है दोस्तो यह सब मैं बताऊंगा इस वीडियो में बस वीडियो को आने तक जरूर से देखेगा पर आगे बने से पहले अगर आप चनल पे नए हो तो नीचे लाल लंग का बटन दिख रहा होगा दबा दो साथ साथ बल नोटिफिकेशन को ओल पे कर दो ताकि नए वीडियो इस आप तक जल से जल पहुँच पाए दोस्तो इस वीडियो का लाइक का टागेट रखते हैं मातर 25 लाइक का जल्दी से कम्पलीट कर दो दोस्तो बेस्ट मॉनिटर अंडर 40,000 पे आने से पहले अगर आप मॉनिटर के बारे पे और भी जादा जानना चाहते हो तो आपको मैं रिकमेंट करूँगा कि आप ये व्याली वीडियो जरूर से देखिए इस वीडियो मैंने बेसिकली कम्पेर किया था टीवी बॉसस मॉनिटर को कि कौन सा प्रोड़क्ट आपके लिए बैतरीन हो सकता है और यहां पे मैंने काफी सारी चीजों को भी कवर किया था तो आप ये वीडियो देख सकते हो for more knowledge और अगर आप अलग-अलग budget में best monitors के बारे में जारना चाहते हो तो यहां पे ये सारी वीडियो आप देख सकते हो दोस्तो अब आते हैं अपने top 3 best monitors under 40,000 के उपर यहां पे आम तौर पर मैं top 5 के list बनाता हूँ पर इस वीडियो में मैंने short and simple कर दिया है ताकि जादा confusion create ना हो उपर से हम एक बहुत जादा बरे budget के बारे में बात कर रहे हैं तो यहां पे हम top 5 के बारे में नहीं बलकि top 3 monitors के बारे में हम जानेंगे और दोस्तो यहां इस list में number 3 पे है gigabyte के तरफ से gigabyte gaming g32 qc पहले इसके specifications पे नजर डालेते हैं उसके बाद price के बारे में बात करेंगे दोस्तो बात करूँ अगर इसके specifications की तो यहां पे जो हमें display size देखने को मिलती है वो मिलती है 31.5 इंच का और यह एक दोस्तो curve monitor है और यहां पे curvature हमें देखने को मिलता है 1500R की panel दिया गया है VA आपको पता होगा monitor के case में आम तोर पे हमें 3 तरह के panels देखने को मिलता है IPS, VA और TN panel तो यहां पे VA panel दिया गया है दोस्तो अगर मैं बात करूँ करना saturation की इस monitor में तो 94% की DCI हमें देखने को मिलती है और SRGB हमें देखने को मिलता है 124% तक का दोस्तो वही हमें resolution quad HD का देखने को मिलता है 2560x1440 का resolution इसमें दिया गया है brightness की अगर हम बात करें तो यहां पे 350 nits की brightness दी गई है contrast ratio है 3000 is to 1 का dynamic contrast ratio यहां पे दिया गया है 12 million is to 1 का response time जो की बहुत important हुता है monitors के case में वो है 1 millisecond का और यह MPRT response time है यानि की यह boosted response time है दोस्तो जो typical response time है वो है 4 millisecond का और यहां पे refresh rate हमें 165 Hz तक का देखनी को मिल जाता है यह monitor इस लिस्ट में क्यूं है अभी तक आपको समझ नहीं होगा क्यूंकि specification बहुत ही moderate सा है दोस्तो यहां पे आप अगर नीचे गौर करोगे तो HDR का support इस monitor में मिलता है वो भी HDR 400 का जो आम तोर पे हमें इस ते नीचे वाले budget में देखने को नहीं मिलता तो यह important चीज है जो इस monitor को इस list में रखता है दोस्तों connectivity के बात करें तो यहां पे HDMI 2.0 की दो ports दिये गए है और display port आपको मिल जाता है एक और box में आपको इसका cable भी मिल जाएगा तो उसके regarding आपको tension लेने की कोई ज़रुवत नहीं है यहां पे आपको एक headphone jack भी देखने को मिल जागा audio output के लिए और इस monitor में आपको USB port भी देखने को मिलेगा दो वो भी USB 3.0 वही दोस्तों आप बात करें इसकी price की तो इसकी price है Amazon के ओपर 30,400 रुपए जो हमारा lower circuit है उससे ये थोरा सा ही जादा है क्योंकि हमने इस वीडियो में range रखा था 30,000 से 40,000 का और ये जो monitor है ये एकदम हमारे lower range पे आता है दोस्तों वही अगर मैं बात करूँ ये monitor किन के लिए है तो ये monitor हर उस इनसान के लिए है जो एक overall monitor चाहता है इस price category में और एक बहतरी monitor आप लेना चाहते हो तो आप इसको जरूर से ले सकते हो सबसे पहली चीज़ आप इसको तभी consider करना अगर आप curved screen चाहते हो क्योंकि कई लोगों वा flat screen भी चाहिए होता है तो यहां पे एक बात आप ध्यान रखो कि यह curved monitor है curved में overall best monitor आप चाहते हो तो आप इसको जरूर से ले सकते हो दोस्तो प्राइस के हिसाब से अपने category में यह one of the best monitor है इसको आप आप बंद करके ले सकते हो दोस्तो आप बढ़ते है अपने list में नंबर 2 monitor के तरफ दोस्तो नंबर 2 पे है LG के तरफ से एक बहतरीन 4K monitor model name आप यहां पे देख सकते हो बात करेंगे इसकी key specifications की तो यहां पे दोस्तो डिस्प्ले हमें देखने को मिलता है 31.5 inch का panel VA panel यहां पे दिया गया है resolution यहां पे 4K मिलती है ultra HD brightness दोस्तो इसमें कमाल की दी गई है brightness दी गई है 400 needs की response time की बात करें तो यहां पे response time मिलता है 4 millisecond का gray to gray contrast ratio की बात करें तो 3000 is to 1 का contrast ratio हमें देखने को मिल जाता हो refresh rate है 60 hertz का और यह HDR 10 certified monitor है दोस्तो यह अपने आप में बहुत बरी चीज है अगर मैं बात करूँ पॉर्ट की तो यहां पे 2 USB पॉर्ट, 2 display पॉर्ट और 2 HDMI पॉर्ट आपको देखने को मिल जागा और साथ ही एक USB Type-C भी पॉर्ट हमें देखने को मिल जाता है दोस्तो अगर मैं बात करूँ इसकी price की तो इसकी official price तो दोस्तो 60,000 रुपीज है अफिशल साइट पे लेकिन Amazon पे यह आपको 41,990 रुपीज में मिल जाएगा मैं जानता हूँ बजट से थोरा सा जादा है बट यह वोर्थिट मॉनिटर है और इसका एक IPS वैरियंट भी आता है बट IPS वैरियंट मैंने इस लिस्ट में इसलिए नहीं रखा क्योंकि यह वाला जो वैरियंट है यह 32 इंच का है और IPS वाला जो इसका वैरियंट है वो आता है 27 इंच का हाला कि उसका भी लिंक और डीटेल मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा अगर आपका इंट्रेस्ट हो तो आप जाके उसको चेक कर सकते हो दोस्तो अब आते हैं इस लिस्ट में नमबर वन मॉनिटर के तरफ नमबर वन मॉनिटर है LG के तरफ से LG अल्टरा गियर बात करते हैं इसके स्पेसिफिकेशन की मॉडल लेम यहाँ पर लिखा हुआ है नोट कर सकते हो आप इसको हाला कि description में इन सब का link में दे देता हूँ तो वहाँ से आप directly भी जाके चिक कर सकते हो दोस्तो अगर बात करें इसके स्पेसिफिकेशन की तो यहाँ पर display size हमें देखने को मिलती है 34 inch की और यह एक ultra wide monitor है ultra wide के साथ साथ यह curved monitor भी है दोस्तो अगर बात करें इसके display type की तो यह IPS panel के साथ आता है और resolution यहाँ पर दी गई है ultra wide full HD की यानि की 2560 x 1080 की resolution हमें देखने को मिलती है और aspect ratio है इसकी 21 is to 9 की brightness दी गई है 300 nits की response time 5 millisecond का है gray to gray और 1 millisecond का है boosted response time contrast ratio है 1000 is to 1 का और refresh rate यहाँ पर हमें मिल जाता है 144 Hz का दोस्तो HDR10 को यह monitor support करता है और दोस्तो अगर बात करें color gamut की तो यहाँ पर यह SRGV 99% तक support करता है दोस्तो वहीं पर ports की बात की जाया तो display port आपको इसमें देखने को मिल जागा 1 HDMI port दो देखने को मिल जागा तो आपको पता लगा कितने ही लोगों ने इस monitor को लिया है और rating भी किसी साब से दी है rating इसकी काफी जादा positive है तो जाहिर सी बात है इतने लोगों ने ऐसे ही तो नहीं लिया तो मैं बताता हूँ कारण क्या है इसको लेने का यह एक ultimately curved और ultra wide monitor है जो अपने आप में बहुत rare होता है इस price segment में और साथ ही साथ यह सिफ curved monitor नहीं है यह IPS panel के साथ भी आता है और यहाँ पे आपको refresh rate भी बहुत ही अच्छा देखने को मिलता है यहाँ पे अगर मैं बात करूँ IPS monitor के साथ curved monitor के combination की तो सबसे जरूरी जो चीज दिमाग में आता है वो आता है video editing आपको चाहिए color accuracy एकदम बढ़िया वाला और video editing में curved monitor और ultra wide monitor की बहुत ज़ादा ज़रूरत परती है जो professional video editor है वो इस बात को समझते है तो यहाँ पे ऐसे monitors की कमी बहुत ज़ादा है इंडिया में और इसके वज़े से इसकी इतनी demand है और यह अपने particular customer segment को आराम से satisfy भी करता है और दोस्तों महीं बात करें हम gaming aspect ही तो यहाँ पे आप अगर refresh rate पे गौर करोगे तो 144 Hz का refresh rate दिया गया और 1 millisecond का boosted response time भी आपको देखने को मिल जाता है इसका मतलब यह है कि यह monitor आपको एक बहतरीन gaming भी करा सकता है और एक चीज इस list में मैंने जितने भी अभी तक monitor mention किये वो सब AMD के तरफ से certified free sync के साथ आते हैं और NVIDIA G-Sync को भी support करते हैं तो आपके पास graphics card चाहे जिसका भी हो इन सारे monitor के साथ वो बहदी बहतरीन तरीके से pair हो सकता है और आपको एक ultimate experience भी मिलेगा तो अगर आप एक बहतरीन monitor खोच रहो gaming purpose के लिए और video editing purpose के लिए या फिर professional work के लिए तो यह वो monitor है जिसको आप consider कर सकते हो बसरते हैं आपकी limitation resolution की ना हो अगर आप एक 4K monitor चाहते हो तो आप LG के तरफ से जो मैंने 4K monitor recommend के था आप उसको ले सकते हो दोस्तरे इन सारी products का link नीचे वीडियो के description में आपको मिल जागा latest pricing आप वहां से जाके चिक कर सकते हो, मैंने जो भी pricing code किया इस वीडियो में वह Amazon से code किया तो आप उसकी latest pricing जाके चिक कर सकते हो और अगर आप वीडियो को यहां तक देख रहे हो तो आप भगदार हो एक bonus tip के आपके लिए bonus tip सब से बहतरीन यह हो सकता है कि अगर आप एक बहतरीन monitor खोज रहो काफी बहतरीन monitor है यह यह monitor इस list में सिर्फ एक वज़े से नहीं है दोस्तो, इसकी जो price है वो हमारे bandwidth को cross कर रही थी इसकी current pricing दोस्तो 43,000 रुपीज है और 43,000 रुपीज अगर आप बेर कर सकते हो अगर आपकी budget की problem नहीं है तो आप आराम से इसको ले सकते हो एक बहतरीन monitor है, curve monitor है, अच्छी quality के साथ आता है क्यों लिए display इसमें दिया गया है बहुत ही बहतरीन picture quality आपको इसमें देखने को मिल जाएगा एक और monitor है इस top 3 list में जो मैंने 40,000 से जादा price पे quote किया था लेकिन उसकी current pricing मैंने quote की थी वो कई बार sell में आपको 38,000-37,000 पे भी देखने को मिल जाएगा LG का था वो monitor तो यहाँ पे अगर आप इसको उससे compare करोगे तो यह ठीक नहीं है ODC G7 आम तोर पे 42,000 से 46,000 के वीच भैरी करता है तो यहाँ पे minimum price जो आपको देखने को मिलेगा वो 42,000 के आसपास देखने को मिलेगा इसके वज़े से मैंने इस list में इसको नहीं रखा तो आप इसको definitely consider कर सकते हो यह है आपके लिए एक bonus tip दोस्तो ऐसे बहुत सारे monitor है जो इस list में जगभ बना सकते थे लेकिन मैंने उनको नहीं रखा क्योंकि कहीं न कहीं problem था ROG के तरफ सभी एक बहतरीन monitor था बट वो देखने में सिफ अच्छा था अगर मैं बात करता specs की तो ऐसा कुछ नहीं था जो price के हिसाब से एकदम voted हो और यहां पर मेरी कोशिश थी कि अगर आप 40,000 खर्च करो एक monitor में तो उस पूरे 40,000 का experience आप ले सको तो यहां पर मैंने उसी हिसाब से monitor सेलेक्ट किया उमीद करता हूँ आपको यह वीडियो पसंद आया होगा मिलूंगा एक नए वीडियो के साथ तब तक के लिए चैन्द